नमस्कार, स्टेट बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ नलिनी सिंह पालवाल। बुलेटिन की शुरुआत करते हुए बता दूँ, गिरिडीह लोकसभा चुनाव को लेकर निर्दलीय प्रत्याशी डॉक्टर उषा सिंह जनसंपर्क कर अपने पक्ष में समर्थन मांग रही हैं। इसी क्रम में गिरिडीह लोकसभा के निर्दलीय प्रत्याशी डॉक्टर उषा सिंह ने कई ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में जनसंपर्क कर अपने पक्ष में मतदान करने की अपील की। इस दौरान महिलाओं और युवाओं में काफी उत्साह देखने को मिला। तो वहीं मीडिया से बात करते हुए डॉक्टर उषा सिंह ने कहा कि मैं प्रतिदिन गिरिडीह भ्रमण कर रही हूं और जनता का प्रति उत्साह मेरे प्रति दिख रहा है। साथ ही अगर मैं गिरिडीह लोकसभा से सांसद चुनी जाती हूं तो मेरा सबसे पहला मुद्दा होगा पलायन को रोकना, क्योंकि मेरे जैसे व्यक्ति को राजनीति में आने का कोई शौक नहीं है। पूरा गिरिडीह तकलीफ में है, एक मेडिकल कॉलेज तक नहीं खुला है, इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं खुला है, कोई भी ऐसा सरकार की तरफ से उद्योग नहीं खुला है। साथ ही कोयले का खदान बंद पड़ा है और इसके साथ साथ पर्यटन को भी बढ़ावा देने की जरूरत है और मैं इन्हीं मुद्दों को लेकर आई हूं। आपको बता दें कि डॉक्टर उषा सिंह ने कहा कि मेरे प्रत्याशी होने के तौर पर, मुझे मेरे आने के तौर पर लोगों में बेहद उत्साह देखने को मिल रहा है। उषा सिंह लगातार प्रदेश में जनसंपर्क कर रही हैं और अब उन्होंने कहा कि अपने पक्ष में समर्थन मांग रही हैं और इसी क्रम में गिरिडीह लोकसभा के निर्दलीय प्रत्याशी डॉक्टर उषा सिंह ने कई ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में जनसंपर्क कर अपने पक्ष में मतदान करने की अपील की। अब इस दौरान महिलाओं और युवाओं में काफी ज्यादा उत्साह देखने को मिला। तो वहीं उषा सिंह ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मैं प्रतिदिन गिरिडीह लोकसभा भ्रमण कर रही हूं और जनता के प्रति मेरे उत्साह के प्रति दिख रहा है। अगर मैं गिरिडीह लोकसभा से सांसद चुनी जाती हूं तो मेरा सबसे पहला मुद्दा होगा पलायन को रोकना, क्योंकि मेरे जैसे व्यक्ति को राजनीति में आने का कोई शौक नहीं है, लेकिन गिरिडीह बेहद तकलीफ में है। एक मेडिकल कॉलेज तक नहीं खुला है तो वहीं इंजीनियर कॉलेज भी नहीं खुला है, कोई भी ऐसा सरकार की तरफ से उद्योग नहीं खुला है, कोयले का खदान बंद पड़ा है और इसके साथ साथ पर्यटन को भी बढ़ावा देने की जरूरत है और मैं इन्हीं मुद्दों को लेकर आई हूं। इंडिया गठबंधन और कांग्रेस प्रत्याशी अनुपमा सिंह ने कहा कि जनता का आशीर्वाद मिला तो लोगों की अपेक्षाओं पर खरा उतर कर दिखाएँगे। जनता का प्यार और आशीर्वाद से बड़ा कोई पुरस्कार नहीं है। साथ ही मोदी सरकार में व्याप्त भ्रष्टाचार, अत्याचार और हिंसा को रोकने और महिलाओं की सुरक्षा, सशक्तिकरण और धनबाद की ज्वलंत समस्याओं का निराकरण करने के लिए आपकी बेटी, आपकी बहन जनसेवा का संकल्प लेकर आपके बीच आई हूँ।
युक्त बातें सुदाम डीह लाल मैदान जनसभा के दौरान कही गई। इससे पहले प्रत्याशी अनुपमा सिंह ने पाथर डीह वाशरी, मोहन बाजार, चासनाला सहित अन्य क्षेत्रों में जनसंपर्क अभियान चलाया। जनसंपर्क अभियान के दौरान प्रत्याशी अनुपमा सिंह ने कहा कि बीजेपी सरकार का चाल चरित्र चेहरा आपने देखा है। अब बीजेपी प्रत्याशी अपनी काली कमाई का धौंस दिखाकर लोगों का भयादोहन कर रहे हैं, जिसे देखकर कांग्रेस आलाकमान ने धनबाद जिले को बचाने के लिए मुझे प्रत्याशी बनाया है। अब इस बार लोकसभा में परिवर्तन की जरूरत है। जनसंपर्क में पंकज मिश्रा, शमशेर आलम, इम्तियाज अंसारी ने भी लोगों से अपील की कि कांग्रेस के पक्ष में ही मतदान किया जाए। और आपको बता दूं कि खबर झारखंड से है, जहां
मिल रहा है, आप देख रहे हैं लोग कितने उत्सुक हैं और उन्हें परिवर्तन चाहिए। उन्होंने तय कर लिया है, अब इसमें कोई भी संशय नहीं है कि उन्हें परिवर्तन चाहिए और चाहिए। दस साल का उन्होंने मार झेल लिया है, महंगाई की मार, बेरोजगारी की मार। अब उन्हें पता है कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ परिवर्तन और से ही विकास होगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
धनबाद जिले के तोप चांची बाजार नेशनल हाईवे में यात्रियों से भरी बस ने चलती ट्रक में पीछे से जोरदार टक्कर मार दी। घटना में बस ड्राइवर की मौत हो गई तो वहीं बस में सवार पंद्रह यात्री भी घायल हो गए। बस मुजफ्फरपुर से कोलकाता जा रही थी। बस का अगला हिस्सा पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। स्थानीय लोग और मौके पर पहुंची पुलिस ने आनन फानन में घायल यात्रियों को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया। साथ ही गंभीर रूप में घायल यात्रियों को एसएनएमएमएचसीएच रेफर कर दिया गया है। बता दें कि इस पूरे हादसे में बस ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई। मामला धनबाद जिले के तोपचांची बाजार के पड़ोस के नेशनल हाईवे का है, जहां यात्रियों से भरी बस ने चलती ट्रक में पीछे से जोरदार टक्कर मार दी। घटना में बस ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई तो वहीं बस में सवार पंद्रह यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। बस मुजफ्फरपुर से कोलकाता जा रही थी। साथ ही आपको बता दूं कि बस का अगला हिस्सा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है। साथ ही स्थानीय लोग और मौके पर पहुंची पुलिस ने आनन फानन में घायल यात्रियों को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया। गंभीर रूप से घायल यात्रियों को एसएनएमएमसीएच रेफर कर दिया गया है और इसी के साथ ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई है। नेशनल हाईवे के पड़ोस का ये पूरा मामला, जहां एक यात्रियों से भरी बस ट्रक में पीछे से जाकर टकरा गई।
और जिससे कि ये गंभीर हादसा हुआ। हादसे में ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई, तो वहीं अन्य यात्री गंभीर रूप से घायल हैं। बता दें कि बस में सवार 15 यात्री गंभीर रूप से घायल हैं। बस मुजफ्फरपुर से कोलकाता की तरफ जा रही थी। बस का अगला हिस्सा पूरी तरीके से हादसे में क्षतिग्रस्त हो गया है। स्थानीय लोग और मौके पर पहुँची पुलिस ने आनन फानन की स्थिति में घायल यात्रियों को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया। के मुख्यमंत्री निवास में बीजेपी मीडिया विभाग के लिए विशेष कार्यक्रम आयोजित किया गया। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने मीडिया विभाग को विधानसभा चुनावों और लोकसभा चुनावों में बेहतर प्रदर्शन के लिए बधाई दी। तो वहीं सीएम विष्णुदेव साय ने कहा कि विधानसभा चुनावों में विपरीत परिस्थितियों में भी मीडिया विभाग पूरी तरह सक्रिय रहा और लोकसभा चुनावों में भी सभी के महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके लिए मैं सभी को बधाई देता हूं। आप सभी के साथ मुलाकात करने का मन काफी दिनों से था, आज सभी से मिलकर बहुत अच्छा लग रहा है। आप में से 90% को नाम से जानता हूं, लगातार आप लोगों को टीवी पर देखता भी हूं। सभी ने बहुत अच्छा काम किया है। और इसी के साथ आपको बता दूँ कि मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने अपने मुख्यमंत्री निवास में बीजेपी मीडिया विभाग के लिए विशेष कार्यक्रम आयोजित किया। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने मीडिया विभाग को विधानसभा चुनावों और लोकसभा चुनावों में बेहतर प्रदर्शन के लिए बधाई दी। तो वहीं मुख्यमंत्री साय ने कहा कि विधानसभा चुनावों में विपरीत परिस्थितियों में भी मीडिया विभाग पूरी तरह सक्रिय रहा और लोकसभा चुनावों में भी सभी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके लिए मैं मीडिया विभाग का आभार व्यक्त करता हूं। खबर राजनांदगांव से है। राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ विकासखंड के अंतर्गत आदिम जाति सहकारी समिति बोरतलाव के समिति प्रबंधक के खिलाफ हमर राज पार्टी के पदाधिकारी ने कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंचकर एक ज्ञापन के माध्यम से कहा कि सहकारी समिति प्रबंधक ने किसानों से खाद बीज पंजीयन के लिए प्रति किसान से प्रति एकड़ दो सौ रुपए की अवैध वसूली की जा रही है। हमार राज्य पार्टी के युवा प्रदेश अध्यक्ष उदय नेताम और राजनांदगांव जिला अध्यक्ष मनमोहन सिंह उइके ने कहा कि बोरतलाव क्षेत्र के किसानों से समिति प्रबंधक ने पंजीयन के नाम पर अवैध रूप से दो सौ रुपए लिए जा रहे हैं, जिस पर कार्यवाही नहीं होने से हमर राज पार्टी उग्र आंदोलन करेगी। बता दें कि किसानों से अवैध वसूली की शिकायत की गई है, जहां किसानों से दो सौ रुपए की अवैध वसूली की जा रही है।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने विश्वविद्यालय में फैले शैक्षणिक अराजकता, भ्रष्टाचार और कुलपति के छात्र विरोधी नीतियों के खिलाफ लगातार कुलपति भगाओ विश्वविद्यालय बचाओ आंदोलन जारी है। इसी कड़ी में ABVP कार्यकर्ताओं ने बजेगा ढोल खुलेगा कुलपति का पोल आंदोलन के तहत अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के दर्जनों कार्यकर्ताओं ने बीएन महाविद्यालय इकाई में जमकर नारेबाजी की और छात्रों ने कुलपति के खिलाफ ढोल बजाकर कुलपति के कई पोल खोले। वहीं बीएन कॉलेज के बाद टीएनबी महाविश्वविद्यालय, मारवाड़ी महाविश्वविद्यालय और तिलका मांझी विश्वविद्यालय में प्रदर्शन किया गया। तो वहीं ABVP कार्यकर्ताओं ने कहा कि विरोध प्रदर्शन का मुख्य उद्देश्य विश्वविद्यालय में शैक्षणिक गतिविधि सुचारू रूप से बहाल हो, छात्रों के हित को ध्यान में रखते हुए नियम में तब्दीली की जाए, सत्र सही समय पर चालू हो गया और सही समय पर समाप्त हो, साथ ही छात्रों को सर्टिफिकेट सही समय पर मिल सके। आपको बता दूँ कि मूलभूत सुविधाओं में सुधार किए जाए जैसे कई मुद्दे को लेकर प्रदर्शन किया गया है, जिसमें प्रशासनिक गतिविधि में काफी अनियमितताओं को लेकर यह प्रदर्शन किया जा रहा है।
है जो पेंडिंग रिजल्ट एक मिनट निःशुल्क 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 या
कुलपति यहाँ से कहाँ जा रहे हैं मैम? कुलपति इस्तीफा कहाँ दे रहे हैं? कहाँ हुआ है हमारी
विश्वविद्यालय की गाड़ी कहाँ है?
और और आप लोग ये सब ये सब क्षेत्र
विश्वविद्यालय की गाड़ी कहाँ है? मीटिंग ऑफिसर की नियुक्ति कैसे हुई? तीन लाख रुपए का पर्दा कैसे खरीदा गया? सृजन।
अरे अशोक ठाकुर और लाइए और लाइए तख्ती लाइए। कहाँ आपका मांग?
कोई भी बात जो है ना कोई भी बात आप छात्र हो आगे बढ़ोगे तो थोड़ा बात।
तारीख से यहाँ के भ्रष्टाचार के खिलाफ, कुलपति के छात्र विरोधी नीतियों के खिलाफ लगातार आंदोलन कर रही है और यहाँ के कुलपति इस विश्वविद्यालय में आग लगा करके अपने जो भ्रष्टाचार की फाइल है, पहले तो उस फाइल को, को निपटा दिए और उसका केस, झूठा केस विद्यार्थी परिषद के ऊपर कर दिया। विद्यार्थी परिषद के संगठन को यहाँ के हमारे कार्यकर्ता को बदनाम करके फंसाने की कोशिश कर रही है।
खबर बिहार से है। पूर्वी बिहार के सबसे बड़े अस्पताल जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज के ओपीडी विभाग में रजिस्ट्रेशन काउंटर पर काफी भीड़ देखी गई। भीषण गर्मी के बीच मरीजों की परेशानी बढ़ गई है। कई इलाकों से पहुँचे रजिस्ट्रेशन काउंटर पर लोगों के बीच झड़प हो गई है। दरअसल पूर्वी बिहार के सबसे बड़े अस्पताल मायागंज में रजिस्ट्रेशन काउंटर पर लोगों पर आए दिन भीड़ रहती है, जिसके कारण यहाँ पर धक्का मुक्की की स्थिति बनी रहती है। तो वहीं धक्का मुक्की की स्थिति उत्पन्न हो गई है। आपको बता दूँ कि लाइन लगने को लेकर यह विवाद हुआ। हालाँकि मौके पर अस्पताल के गार्ड पहुंचकर लोगों को समझा बुझाकर शांत कराए।
विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र के कंपनी बाग स्थित डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय में आठवीं कक्षा के छात्र का शव फंदे से लटकता बरामद किया गया। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि देर शाम पिता ने पढ़ाई को लेकर फटकार लगाई थी, जिसके बाद से ही अपने हॉस्टल से छात्र लापता था। छात्र डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कॉलेज में रहकर आठवीं कक्षा में पढ़ाई करता था। इधर घटना की जानकारी हॉस्टल में रह रहे अन्य छात्रों ने परिजनों को दी। इसके बाद आनन फानन में मृतक के पिता विश्वविद्यालय पहुंचे, जहां पर उन्होंने संदिग्ध परिस्थिति में फंदे से लटका छात्र का शव देखा। इसके बाद पुलिस की मौजूदगी में फंदे से शव को उतारा और मायागंज अस्पताल लेकर गए, जहां पर डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना के संबंध में मृतक के पिता ने बताया कि पढ़ाई को लेकर फटकार लगाई थी और इसी में उसने खुदकुशी कर लिया। वहीं पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जवाहर नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेज दिया है। और इसी के साथ फिलहाल के लिए स्टेट बुलेटिन में मेरे साथ बस इतना ही। नमस्कार।